ओम श्यान्ती 29 मई 2022 के इश्वरिय महवाक्य पहले एक नजर मुरली के मुख्य पॉइंट्स पर बाप दादा ने पुरानी दुनिया की राज्य सभा का हालचाल सुनाते हुए कहा इस समय पुरानी दुनिया में न ला है न ओर्डर है लेकिन क्या आपके राज्य चलाने वाले साथी, सहयोगी, अर्थात सभी करमेंद्रिया आपके ओर्डर में चलती है जितना राज्य अधिकारी शक्तिशाली होता है उतना ही राज्य के कर्मचारी भी सदा और स्वद्य इशारे से चलते रहेंगे बाबा ने कहा ऐसा कभी न हो कि आप इन आखों को ओर्डर करें कि नहीं देखना और वह देख करके फिर माफी मांगे कि गलती हो गई करने के बाद सोचने वाले को समझदार सहयोगी नहीं कहेंगे युक्ति-युक्त राज्य दरबार उसे कहेंगे जब आप मन को ओर्डर करें कि व्यर्थ नहीं सोचो और मन सेकंड में फूल स्टोप लगा दे दूसरी सेकंड भी न लगे बाबा ने कहा अगर किसी भी करमेंद्रिय वह करमचारी से बार-बार गलती होती रहती है तो ऐसे गलत कारिय करते करते संसकार पक्के हो जाते हैं इसलिए चेक करो और चेंज करो तो सदा के लिए ठीक हो जाएंगे जो आत्माई स्वराज्य चलाने में सफल हो जाती हैं तो उनकी मुख्य निशानी यही है वह सदा अपने पुरुश्यार्थ से संतुस्ट रहेंगे और साथ-साथ जो भी संपर्क में आने वाले हैं वह भी उस आत्मा से संतुस्ट होंगे अगर सो प्रतिशत सफल नहीं है तो ऐसे राज्य अधिकारी को विश्व राज्य का ताजव तक्त प्राप्त नहीं होता वह सिर्फ रोयल फैमिली में आएंगे लास्ट में बाबा ने कहा अब तुम्हें चेक करना है कि सारे दिन में हम डबल तक्त नशिन कितना समय रहें अगर तक्त नशिन नहीं तो आपके सहयोगी कर्मचारी भी आपके ओर्डर पर नहीं चलेंगे क्योंकि जब तक राजा तक्त पर है तब तक ही उसकी आज्या मानी जाती है और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार सोच और कर्म में समानता लाना की परमात्म प्यार निभाना है आज बाप दादा अपने सर्व स्वराज्य अधिकारी बच्चों को देख हर्शित हो रहे हैं क्योंकि स्वराज्य अधिकारी वही अनेक जन्म विश्व राज्य अधिकारी बनते हैं तो आज डबल विदेशी बच्चों से बाप दादा स्वराज्य का समाचार पूछ रही हैं, हर एक राज्य अधिकारी का राज्य अच्छी तरह चल रहा है, आपके राज्य चलाने वाले साथी, सहयोगी साथी, सदा समय पर यथार्थ रिती से सहयोग दे रही हैं, कि बीच ब यथारोगी, कर्मचारी, करमेंद्रियां, चाहे स्थुल हैं, चाहे सुक्ष्म हैं, सभी आपके ओर्डर में हैं, जिसको जिस समय, जो ओर्डर करो, उसी समय, उसी विधी से आपके मददगार बनते हैं, रोज अपनी राज्ये दर्बार लगाते हो राज्ये कारोबारी सभी सो प्रतेशत आज्याकारी वफादार एवर रेडी है क्या हालजाल है अच्छा है वह बहुत अच्छा है वह बहुत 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 अच्छा है राज्य दर्बार अच्छी तरह से सदा सफलता पूर्वक होती है वो कभी-कभी कोई सहयोगी कर्मचारी हलजल तो नहीं करते है इस पुरानी दुनिया की राज्य सभा का हाल चाल तो अच्छी तरह से जानते हो न ला है न ओर्डर है लेकिन आपकी राज्य दर्बार लाफुल भी है और सदा हानजी जी हाजिर इस ओर्डर में चलती है जितना राज्य अधिकारी शक्तिशाली है उतना राज्य सहयोगी कर्मचारी भी स्वत ही सदा इशारे से चलते राज्य अधिकारी ने ओर्डर दिया कि यह नहीं सुनना है और यह नहीं करना है नहीं बोलना है तो second में इशारे प्रमान कारिय करें ऐसे नहीं कि आपने ओर्डर किया नहीं देखो और वहे देख करके फिर माफी मांगे कि मेरी गलती हो गई करने के बाद सोचे तो उसको समझदार साथ ही कहेंगे मन को ओर्डर दिया कि व्यर्थ नहीं सोचो सेकंड में फुल स्टो दो सेकंड भी नहीं लगने चाहिए इसको कहा जाता है युक्ती युक्त राज्य दर्बार ऐसे राज्य अधिकारी बने हो रोज राज्य दर्बार लगाते हो या जब याद आता है तब ओर्डर देते हो रोज दिन समाथ होते अपने सहयोगी कर्मचारियों को चेक करो अगर कोई भी कर्मेंद्रियों से वह कर्मचारी से बार बार गलती होती रहती है तो गलत कारिये करते करते संसकार पक्के हो जाती है फिर चेंज करने में समय और मेहनत भी लगती है उसी समय चेक किया और चेंज करने की शक्ती दी तो सदा के लिए ठीक हो जाएंगे सिर्फ बार बार चेक करते रहो कि यह wrong है यह ठीक नहीं है और उसको चेंज करने की युक्ति वो नौलेज की शक्ति नहीं दी, तो सिर्फ बार-बार चेक करने से भी परिवर्तन नहीं होता। इसलिए पहले सदा करमेंद्रियों को नौलेज की शक्ति से चेंज करो। सिर्फ यह नहीं सोचो कि यह wrong है लेकिन right क्या है और right पर चलने की विधीस पस्ट हो अगर किसी को कहते रहेंगे तो कहने से परिवर्तन नहीं होगा लेकिन कहने के साथ साथ विधीस पस्ट करो तो सिध्धी हो जो आत्मा स्वराज्य चलाने में सफल रहती है तो सफल राज्य अधिकारी की निशानी है वह सदा अपने पुरुशार्थ से और साथ साथ जो भी संपर्क में आने वाली आत्माई हैं वह भी सदा उस सफल आत्मा से संतुस्ट होंगी और सदा दिल से उस आत्मा के प्रती पर्व के दिल से, सदा दिल के साध से वहा वहा के गीत बजते रहेंगे। उनके कानों में सर्व दवारा यह वहा वहा का शुक्रिया का संगीत सुनाई देगा। यह गीत ऑटोमेटिक है, इसके लिए टेप रिकॉर्डर बजाना नहीं पड़ता, इसके लिए कोई साधनों की आवशक्ता नहीं, यह अनहद गीत है, तो ऐसे सफल राज्य अधिकारी बने हो, क्योंकि अभी के सफल राज्य अधिकारी भविश्य में सफलता का फल, विश्व का राज्य प्राप्त करेंगे, अगर समपुर्ण सफलता नहीं, कभी कैसे हैं, कभी कैसे हैं, कभी सो प्रतिशत सफलता है, कभी सिर्फ सफलता है, सो प्रतिशत सफल नहीं हैं, तो ऐसे राज्य अधिकारी आत्मा को विश्व का, राज्य का तक्त, ताज प्राप्त नहीं ह लेकिन रोयल फैमिली में आ जाता है। एक हैं तक्त नशीन और दूसरे हैं तक्त नशीन रोयल फैमिली। तक्त नशीन अर्थात वर्तमान समय भी सदा डबल तक्त नशीन रहे। डबल तक्त कौन सा है? एक अकाल तक्त और दूसरा बाप का दिल तक्त। तो जो अभी डबल तक्त नशीन है, कभी कभी वाला नहीं, ऐसे सदा दिल तक्त नशीन, विश्व का भी तक्त नशीन होता है, तो चेक करो, सारे दिन में डबल तक्त नशीन रहें। अगर तक्त नशीन नहीं, तो आपके सहयोगी, कर्मचारी, करमेंद्रियां भी आपके ओर्डर पर नहीं चल सकती। कुर्सी पर हैं, तो सब मानेंगे, अगर कुर्सी पर भी नहीं हैं, तो सब नहीं मानेंगे, लेकिन आप तो कुर्सी वाले नेता नहीं हो, स्वराज्य अधिकारी राजे हो, सभी राजा हो, कि कोई प्रजा भी है, राज योगी अर्थात राजा, देखो कितने पदम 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 भाग्यवान हो दुनिया उनमें भी विशेश विदेश हलचल में है वह वार और हार की दुविधा में है कोई हार रहा है कोई वार कर रहा है और कोई हालचाल सुन करके उसी हलचल में है तो वह है हार और वार की हलचल में और आप हो बाप दादा के प्यार में परमात्म प्यार दूर दूर से खींश कर लाया है कैसी भी परिस्थितियां हो लेकिन परमात्म प्यार के आगे परिस्थितियां रोक नहीं सकती परमात्म प्यार बुद्धिवान की बुद्धी बन पर इस्थिती को स्रेश्ठ स्थिती में बदल लेता है डबल विदेशियों में भी देखो पहले पोलेंड वाले कितने प्रियतन करते थे असंभव लगता था और अभी क्या लगता है रशिया वाले भी असंभव समझते थे चाहे 24 गंटा भी लाइन में खड़ा रहना पड़ा पहुंस तो गए ना मुश्किल सहज हो गया तो शुक्रिया कहेंगे ना ऐसे ही सदा होता रहेगा कई सोचते हैं अंत में विमान बंद हो जाएंगे फिर हम कैसे जाएंगे परमात्म प्यार में वह शक्ती है जो किसी की आखों में ऐसा जादू कर देगी जो वह आपको भेजने के लिए परवश हो जाएंगे लेकिन सिर्फ प्यार करने वाले नहीं लेकिन निभाने वाले हो निभाने वाली आत्माओं से बाप का भी वाइदा है अंत तक हर समस्या को पार करने में प्रीती की रीती निभाते रहेंगे कभी कभी प्रीत करने वाले नहीं बनना सदा निभाने वाले प्रीत करना अनेकों को आता है लेकिन निभाना कोई कोई को आता है इसलिए आप कोई में कोई हो बाप दादा सदैव डबल विदेशी बच्चों को देख खुश होते हैं क्योंकि हिम्मत से बाप की मदद के पात्र बन अनेक प्रकार की माया के बॉंडेज और अनेक प्रकार की रीती रिवाज और रस्म के बाउंडरीज को पार करके पहुँच गई है यह हिम्मत भी कम नहीं है हिम्मत सभी ने अच्छी रखी है चाहे नए हैं चाहे पुराने हैं दोनों बैठे हैं बहुत पुराने से पुराने भी हैं और इस कल्प के नए भी हैं दोनों की हिम्मत अच्छी है इस हिम्मत में तो सभी नंबर वन हो फिर नंबर किस बात में है डबल विदेशी विशेश पुरुशार्थ करते हैं और रुहरिहान में भी कहते हैं 108 की माला में जरूर आएंगे कोई question करते हैं कि आ सकते हैं आने अवश्य हैं डबल विदेशियों के लिए भी माला में seat result है लेकिन कौन और कितने वह आगे जल सुनाएंगे तो नंबर क्यों बनते हैं हर एक अपने अधिकार से कहते हो मेरा बाबा है तो अधिकार भी पूरा है फिर भी नंबर क्यों जो नंबर वन होगा और नंबर आठ होगा दोनों में अंतर तो होगा ना इतना अंतर क्यों पड़ता 16000 की तो बात छोड़ो 108 में भी देखो कहां एक कहां 108 तो क्या अंतर हुआ हिम्मत में सब पास हो लेकिन हिम्मत के रिटर्ण में जो बाप और ब्राह्मन परिवार दवारा मदद मिलती है उस मदद को प्राप्त कर कारिये में लगाना और समय पर मदद को यूज करना जिस समय जो मदद अर्थात शक्ती चाहिए उसी शक्ती दवारा समय पर काम लेना यह निर्णे शक्ती और कारिये में लगाने की कारिये शक्ती इसमें अंतर हो जाता है सर्व शक्तिवान बाप दवारा सर्व शक्तियों का वर्सा सभी को मिलता है कोई को आठ शक्ती कोई को छे शक्ती नहीं मिलती सर्व शक्तियां मिलती है पहले भी सुनाया ना कि विधी से सिध्धी होती है कारिये शक्ती की विधी एक है बाप के बनने की विधी दूसरी है बाप से वर्सा प्राप्त करने की विधी और तीसरी है प्राप्त किये हुए वर्से को कारिये में लगाने की विधी कारिये में लगाने की विधी में अंतर हो जाता है पॉइंट्स सब के पास है एक टोपिक पर वर्क्शोप करते हो तो कितनी पॉइंट्स निकालते हो तो एक पॉइंट बुद्धी में रखना यह है एक विधी और दूसरा है पॉइंट बन पॉइंट को कारिये में लगाना पॉइंट रूप भी हो और पॉइंट्स भी हो दोनों का बैलेंस हो यह है नंबर वन विधी से नंबर वन सिध्धी प्राप्त करना कभी पॉइंट के विस्तार में चले जाते हैं कभी पॉइंट रूप में टिक जाते हैं पॉइंट रूप और पॉइंट साथ साथ चाहिए कार्ये शक्ति को बढ़ाओ समझा नंबर वन आना है तो यह करना पड़ेगा आजकल साइंस की शक्ति साइंस के साधनों दवारा कार्ये शक्ति कितनी तेज कर रही है जो चेतन्य मनोश्य कार्ये कर सकता है जितने समय और जितना यथार्थ चेतन्य मनोश्य कर सकता है उतना साइंस के साधन, कम्प्यूटर कितना जल्दी काम करता है चेतन्य मनोश्य को भी करेक्शन करता है तो जब साइन्स के साधन कारिय शक्ती को तिवर बना सकते हैं कई ऐसी इन्वेंशन निकली भी है और निकल भी रही है तो ब्राह्मन आत्माओं के साइलेंस की शक्ती कितना तिवर कारिय यथार्थ सफल कर सकती है सेक्ड में निर्णे हो, सेक्ड में कारिये को practical में सफल करो सोचना और करना, इसका भी balance चाहिए कई ब्राह्मन आतमाइं सोचती बहुत हैं लेकिन करने के समय जितना सोचते हैं, उतना करते नहीं है और कई फिर करने में लग जाते हैं, सोचते पीछे हैं कि ठीक किया वह नहीं किया क्या करना है अभी? तो सोचना और करना दोनों साथ साथ हो नहीं तो क्या होता है? सोचते हैं कि यह करना है लेकिन सोच के करेंगे और सोचते सोचते कारिय का समय और परिस्थिती बदल जाती है फिर कहते हैं करना तो था, सोचा तो था जब साइन्स के साधन तिव्रगती के हो रहे हैं एक सेक्ड में क्या नहीं कर लेते हैं विनाश के साधन तिव्रगती के तरफ जा रहे हैं तो स्थापना के साइलेंस के शक्ति शाली साधन क्या नहीं कर सकते अभी तो प्रकर्दी आप मालिकों का अहवान कर रही है आप लोग उनको ओर्डर नहीं करते तो प्रकर्दी कितनी धमाल कर रही है मालिक तयार हो जाओ तो प्रकर्ती आपका स्वागत करे ऐसे तयार हो कि अभी तयार कर रहे हो सम्पुर्ण तयारी की महिमा आपके भक्त लोग अब तक कर रहे हैं अपनी महिमा को जानते हो अबजेक करो कि इन सब में सर्वगुण संपन्न भी हो संपुर्ण निर्विकारी भी हो संपुर्ण अहिंसक और मर्यादा पुरुशोत्तम भी हो सोलह कला संपन्न भी हो सभी बातों में फुल हैं तो समझो मालिक तयार है और इसमें परसेंटेज है तो मालिक तयार नहीं बालक है लेकिन मालिक नहीं बने है तो प्रकर्ती आप मालिक का स्पागत करेगी बाप के बालक है वह तो ठीक है इसमें पास हो लेकिन इन पांचों ही बातों में संपन्न बनना अर्थात मालिक बनना प्रकर्ती को ओर्डर करें? अच्छा तपस्या वर्ष में तो तैयार हो जाएंगे ना फिर तो ओर्डर करें ना यह तपस्या वर्ष लास्ट चांस है या फिर कहेंगे और थोड़ा चांस दे दो फिर तो नहीं कहेंगे ना अच्छा चारों और के सर्व राज्य अधिकारी आत्माओं को सदा डबल तख्त नशीन विशेस आत्माओं को सदा सोचना और करना दोनों शक्तियों को समान बनाने वाली वर्दानी आत्माओं को सदा परमात्म प्यार निभाने वाले सच्चे दिल वाले बच्चों को दिला राम बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते रूहानी बज्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया अब हैं पार्टियों के साथ अव्यक्त मुलाकात बाप दादा ने कहा पहरास्ट्र में रहते हुए सच्चे स्वरूप में माहान बन गए यहे खुशी रहती है ना वे तो नामधारी माहान है माहान आत्माएं है लेकिन आप ट्रैक्टिकल्स वरूप से माहान आत्माएं हो यहे खुशी है ना तो माहान आत्माएं सदैव उँची स्थिति में रहती है वो लोग तो उंचे आसन पर बैठ जाते हैं शिश्यों को नीचे बिठाएंगे खुद उंचे बैठेंगे लेकिन आप कहां बैठते हो उंची स्थिती के आसन पर उंची स्थिती ही उंचा आसन है जब उंची स्थिती के आसन पर रहते हो तो माया नहीं आ सकती वो आपको महान समझ कर आपके आगे जुकेगी वार नहीं करेगी हार मानेगी जब उंचे आसन से नेचे आते हो तब माया वार करती है अगर सदा उंचे आसन पर रहो तो माया के आने की ताकत नहीं वह उंचे चड़ नहीं सकती तो कितना सहज आसन मिल गया है भाग्य के आगे त्याग कुछ भी नहीं है छोड़ा भी क्या जेवर पड़े हैं, कपड़े पड़े हैं, घर में रहते हो अगर छोड़ा है तो किचड़े को छोड़ा है तो सदा सुरेष्ठ आसन पर स्थित रहने वाली महानात्माई हो जितना सोचा नहीं था, उतना ही अती सुरेष्ठ प्राप्ती के अधिकारी बन गए इस भाग्य की खुशी है ना, दुनिया में खुशी नहीं है काला पैसा है, लेकिन खुशी नहीं है खुशी के खजाने से सब गरीब हैं, भिखारी हैं आप खुशी के खजाने से भरपूर हो यहें खुशी कितना समय चलेगी सारा कल्ब चलती रहेगी आपके जड़ चितरों से भी खुशी लेंगे तो चेक करो कि इतनी खुशी जमा हुई है ऐसे तो नहीं, सिर्फ एक दो जनम चलेगी फिर खत्म हो जाएगी इतना स्टोक जमा करो जो अनेक जनम साथ रहे जिसके पास जितना जमा होता है उतना उसके चहरे पर खुशी और नशा रहता है आप कहो न कहो लेकिन आपकी सूरत बोलेगी कहते हैं न ब्रह्मा कुमारियां सदा खुश रहती है पता नहीं क्या हुआ है इनको दुख में भी खुश रहती है आप बोलो न बोलो आपकी सूरत आपके कर्म बोलते है ब्रह्मा कुमार कुमारियों की निशानी ही है खुश रहना दुख के दिन खत्म हो गए इतना खजाना मिला फिर दुख कहां से आएगा अच्छा आज का वर्दान संपूर्ण ताकी स्थिती दवारा प्रकर्ती को ओर्डर करने वाले वेश्व परिवर्तक भव संपूर्ण ताकी स्थिती दवारा प्रकर्ती को ओर्डर करने वाले वेश्व परिवर्तक भव बाबा ने कहा जब आप वेश्व परिवर्तक आत्माई संगठित रूप में संपन संपूर्ण स्थिती से वेश्व परिवर्तन का संकल्प करेंगी तब यह प्रकर्ती संपुर्ण हलचल की डान्स शुरू करेगी वायू, धर्ती, समुद्र, जल इनकी हलचल ही सफाई करेगी परन्तु यह प्रकर्ती आपका ओर्डर तब मानेगी जब पहले आपके स्प्यम के सहयोगी करमेंद्रियां मन बुद्धी संसकार आपका ओर्डर मानेंगे साथ-साथ इतनी पावर्फुल तपस्या की उँची स्थिती हो जो सब का एक साथ संकल्प हो परिवर्तन और प्रकर्ती हाजिर हो जाए अपने स्रेष्ठ भाग्य दवारा सब का भाग्य बनाते सदा भगवान की स्मृती दिलाते रहो ओम शांती और अब सुनते हैं आज का अविक्त ज्यान होती ये एक बहत संसकारिता पूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करे झाल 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 झाल